अंग्रेजी बोलते वक्त अगर आप भी अटक अटक के बोलते हैं और ये अटकने की वजह आ, अगर आपकी वर्ड Word Meaning है तो आज की क्लास बिल्कुल आपके लिए है। आज लेकर के आई हूं डिफरेंट टाइप के Word Meaning जो इस्तेमाल तो होते हैं पर आपको बहुत कॉमनली अवेलेबल ये नहीं मिलेंगे। काफी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, पूरी क्लास को दे, देखना कंपलसरी है, पूरी क्लास को देखेंगे आपका ही बढ़िया हो जाएगा। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। साथ ही हमारी ऐप है और ऐप पे उसमें पेड क्लासेस अवेलेबल हैं, तो आपको अगर इसके बारे में अधिक जानकारी चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप पर संपर्क कर सकते हैं इस नंबर के जरिए। क्लास को शुरू करते हैं और सबसे पहला शब्द है यहां तक कि। यहां तक कि इतने बड़े से हिंदी शब्दों के कलेक्शन के लिए, इसमें देखो हिंदी के कितने शब्द हैं, तीन शब्द हैं, यहां तक कि। ये तीनों का अंग्रेजी में मतलब जो है अलग अलग है। यहाँ हियर है ना, तक, टिल, इस तरीके से। लेकिन जब ये साथ में हिंदी में यूज होते हैं तो इनका मतलब जो है वो अलग हो जाता है। और जाहिर सी बात है अगर हिंदी में मतलब अलग हुआ है तो अंग्रेजी में सेम तो रहेगा नहीं, अलग हो जाएगा, है ना। तो इस अंग्रेजी में ये इवन के तौर पर यूज होता है और ये हम लोग जब किसी चीज का अफसोस जाहिर करते हैं या किसी चीज को you know criticise करके बोलते हैं ना कि यहां तक उसने पूछा भी नहीं, मैं तो उसके घर गया था, यहां तक कि उसने मुझे बैठने को भी नहीं, अरे बात करना तो बहुत दूर की बात है, उसने यहां तक कि उसने मुझे बैठने को भी नहीं पूछा, ये वाली जो अफसोस जाहिर करते हैं, जो क्रिटिसाइज करते हैं, तब हम यहां तक की का इस्तेमाल करते हैं। अब भाई क्रिटिसाइज अगर कर रहे हैं तो अंग्रेजी में करें हिंदी में करें, करना तो है ही, है ना। तो अंग्रेजी में जब ये सेम प्रोसेस होगा तो हम कहेंगे he did not even ask, he did not even ask. के सिवाय या को छोड़कर इस्तेमाल करेंगे एक्सेप्ट। एक्सेप्ट, इसको छोड़कर, उसको छोड़कर, इसके सिवाय, उसके सिवाय, इस तरीके से जब बात करते हैं तो एक्सेप्ट वर्ड का यूज करते हैं। आपके सिवाय सभी ने परीक्षा पास की, everyone passed the exam except him. उसके सिवाय सभी ने परीक्षा पास की, every everyone passed the exam except him. बढ़ते हैं आगे। अगला शब्द है लिए या के लिए। जब भी आप अपने वाक्य में लिए या के लिए जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं तो अंग्रेजी में आपको एक शब्द का इस्तेमाल करना पड़ेगा, that is for. क्या यूज करेंगे? फॉर, है ना। तो हम ये यहां पर लिए या के लिए के लिए यूज होता है, ठीक है। तो हम दौरे के लिए जा रहे हैं, we are going for tour, we are going for tour. Clear? फिर है से, इस्तेमाल करते हैं शब्द फ्रॉम का, F R O M from इसको पढ़ते हैं। मैं क्लास से वापस आ गया, मैं क्लास से वापस आ गया, I came back from class.
I came back from class. फिर है अंदर, इस्तेमाल करते हैं इनसाइड। इनसाइड तो इन का भी इस्तेमाल करते हैं अंदर के लिए कई बार, पर इनसाइड जो है वो मैक्सिमम जगहों पे यूज आप कर सकते हैं। इन अपने अंदर झांक के देखो, है ना, अंदर आ जाओ, उसको अंदर बुलाओ, इस तरीके से आप जो है इनसाइड का यूज कर सकते हैं। गिफ्ट बॉक्स के अंदर है, यहाँ पर हमारा वाक्य क्या है? गिफ्ट जो है वो बॉक्स के अंदर है। Gift is inside the box, inside the box. के अंदर या में, इसके लिए इनटू वर्ड का यूज करते हैं। देखो इनसाइड जो है वो करंट स्थिति बताने के लिए यूज हुआ, कैसे कि गिफ्ट जो है वो बॉक्स के अंदर है। पहला इनटू जो है के अंदर या में के लिए यूज होता है, लेकिन इनटू का यूजेज थोड़ा सा अलग है। इनटू जो है वो ट्रांजिशन को दिखाता है, यानी कि बदलाव को दिखाता है। जैसे कार के अंदर बैठ जाओ, गेट इनटू द कार, तो आप बाहर हो तभी तो आपको बोला कार के अंदर बैठ जाओ, तो बदलाव आया ना। बदलाव कैसे आया? आप बाहर खड़े थे, आप अंदर आ गए, तो एक ट्रांजिशन आया, एक बदलाव आया। इस सिचुएशन के लिए इनटू है, ठीक है। चलो, के ऊपर या ऊपर ऑन टू का यूज करते हैं। किसका यूज करेंगे? ऑन टू का। याद रखना ऑन टू ऐसे सिचुएशंस में यूज होगा जहां पर दो चीजों की बात होगी और मोशन में होंगी चीजें। वह साइकिल के ऊपर कूद गया, he jumped on to the bicycle. तो जंप करने के लिए दौड़ के आना पड़ेगा ना भाई, हैं, तो इसीलिए ऑन टू का यूज किया गया। कभी नहीं या कदापि नहीं, नेवर वर्ड का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? नेवर। वह कभी झूठ नहीं बोलता है, he never lies, he never lies. वह कभी झूठ नहीं बोलता है, ही नेवर लाइज। फिर है नियर, यूज करते हैं किसके जगह पर? पास, पास में या के पास। इन तीनों के ही जगह पर आप नियर वर्ड का यूज करेंगे। खुले तार के पास न जाएं। जैसे आ, होता है ना इलेक्ट्रिसिटी की वायर्स कई बार जो है ओपन रहती हैं तो शॉक का खतरा होता है उसमें, तो खुले तार के पास न जाएं, तो के पास यूज हो रहा है। Don't go near to open wire, don't go near to open wire. फिर है ऊपर से, पर से या के ऊपर, इस्तेमाल करते हैं शब्द ओवर का। किसका यूज कर रहे हैं? ओवर वर्ड का यूज कर रहे हैं। क्या आप दीवार पर से कूद सकते हैं? Can you jump over the wall, can you jump over the wall.
फिर इसके अलावा ऊपर से से ऊपर या के ऊपर, अति या समाप्त, इनके जगह पर भी ओवर का यूज होता है। इंग्लिश का वर्ड एक है लेकिन मतलब जो है हिंदी के कई सारे मतलबों में ये यूज हो जाता है, ठीक है। जैसे अगर कभी कोई गेम खत्म हो रही होती है तो क्या लिखता है, गेम ओवर। ये समाप्त के जगह पर इस्तेमाल हुआ है ना। वह पचास से ऊपर का होगा, he must be over fifty, यहां पर एक्स्ट्रा अति के लिए यूज हो रहा है। तुम बहुत अति करते हो, यू डू ओवर, है ना। तो देखो शब्द एक है ओवर, लेकिन हिंदी के कई सारे शब्दों के जगह पर, कई सारे सिचुएशंस के जगह पर ये यूज हो जाता है। इसीलिए मैंने कहा था कि शब्द जो हैं थोड़े से डिफरेंट टाइप के हैं, जो आपके काम तो आते हैं पर ये बहुत कॉमनली अवेलेबल नहीं है इंटरनेट पे, है ना। चलो अगला शब्द है शायद ही, जिसका मतलब होता है रेयरली। रेयरली, कभी कभार, शायद ही, इस तरीके की सिचुएशंस पे। मैं शायद ही कभी उनसे मिलता हूं, आई रेयरली मीट हिम। ऐसा कोई काम जो कभी कभार ही होता हो। अब कभी कभार का मतलब मुझे समझाना पड़ेगा क्या? कभी कभार का मतलब तो समझता है ना, जो कभी कभार होता हो, शायद ही कभी होता हो, मतलब कोई टाइमलाइन फिक्स नहीं है इसकी। हो सकता है छह महीने में हुआ हो, या पिछले दो साल में हुआ ही ना हो, या हुआ हो पिछले दो पिछले छह आठ महीने में एक आध बार, है ना। इस तरीके वाली सिचुएशन में रेयरली का यूज करते हैं। सम इस्तेमाल करते हैं कुछ के जगह पर, कुछ के जगह पर, ठीक है। जहां पर आप क्वांटिटी को क्लियरली बताना नहीं चाहते हैं वहां पर कुछ का यूज करते हैं। हमने कुछ सेब खाए, वी एट सम एप्पल्स। आप चाहें तो कह सकते थे यहां पर कि मैंने दो सेब खाए, हमने तीन सेब खाए, है ना, वी एट थ्री एप्पल्स। लेकिन हमें नहीं बताना है, हमें ना क्वांटिटी को बताना नहीं है सामने वाले को, तो कुछ का यूज कर लेंगे, ठीक है। कुछ सेब खाएं, है ना, तो यूज कर लेंगे इसको। फिर है क्या, जिसके जगह पर व्हाट वर्ड का यूज करते हैं। तुम क्या कर रहे हो, what are you doing, what are you doing. थे इस्तेमाल करते हैं शब्द वर का। इसकी खासियत यह है कि ये जो शब्द है वर, ये यू के साथ यूज होता है, वी के साथ यूज होता है और दे के साथ यूज होता है, ठीक है। यानी कि इंग्लिश में जब वाक्य बनाओगे तो वाक्य बनेगा you were, we were, they were. अगर ऐसे ट्रांसलेशन हो रहा है तब सही जा रहे हो, और अगर नहीं हो रहा है तो चेक योर वाक्य अगेन, ठीक है। जैसे हम लोग सही थे, वी वर राइट. साथ या के साथ विथ वर्ड का यूज होता है, ये हमेशा चीजों को शामिल करने के लिए इस्तेमाल होता है। हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू. हम आपके साथ हैं, वी आर विथ यू.
अंदर या भीतर विदीन वर्ड का यूज होता है। मैं एक घंटे के भीतर आ रहा हूं, I am coming within an hour. Within आप तब यूज करेंगे जब दोनों तरफ की, यानी कि मिनिमम और मैक्सिमम दोनों लिमिट जो है वो सेट है। हमने क्या कहा, एक घंटे के भीतर भीतर आ रहा हूं, यानी कि एक घंटा जब से चालू हुआ तब से लेकर के एक घंटा पूरा होने तक का ही टाइम फ्रेम है हमारे पास, तो हमने विदीन वर्ड का यूज किया। तो विदीन को यूज करने का ये कंडीशन है कि लिमिट्स जो है वो सेट है, तभी विदीन यूज होगा। फिर है जब या कब इस्तेमाल करते हैं शब्द व्हेन का। आपने इसे कब खरीदा, when did you buy it, when did you buy it. जबकि या जब, वाइल वर्ड का यूज करते हैं, है ना। तो ये क-, कोई काम कंटिन्यूअसली हो रहा है, उसके बीच में जब कोई चीज होती है उसके बारे में यूज किया जाता है, है ना। जब मैं बोल रहा हूं तो शांत रहो, be quiet while I am speaking, मतलब कोई का, कोई कार्य चल रहा है उसके बीच किसी और कार्य की बात हो रही है तो उसके बारे में यहाँ पर डिस्कशन होता है कि एक बार ये हो जाएगा उसके बाद वो वाला होगा, है ना। क्या हमने कहा, जब मैं बोल रहा हूं तब शांत रहो, be quiet whiles I am speaking. तो कब शांत रहना है, शांत रहने का काम कब करना है, जब बोलने का काम चालू हो रहा हो, चालू है, ठीक है, तो वाइल का यूज करते हैं वहां पर। क्लियर हो गई बात? तो लीजिए, ये थी आज की क्लास जहां पर हमने सीखे कुछ ऐसे शब्द जिसके वजह से आप अटक तो हंड्रेड परसेंट सकते हो जब अंग्रेजी बोलोगे। अटकना नहीं चाहते हो तो क्लास को दोबारा जरूर देखना। क्लास कैसी लगी कमेंट करके मुझे बताना। ये शब्द जो है मैं बार बार बता रही हूँ, इजीली अवेलेबल नहीं है, इतने अच्छे तरीके से इतना अच्छा कलेक्शन एक साथ इन शब्दों का आपको नहीं मिलेगा, तो क्लास को सेव करके जरूर रख लेना। कमेंट करके मुझे बताना क्लास कैसी लगी, अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर देना। आप देख रहे हैं Sanreeti English Academy, मैं हूं प्रीति मैम। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। साथ ही ये स्पोकन इंग्लिश के कोर्स है, English writing, English grammar, English reading, और ये ई बुक्स हैं जो आपको हमारी ऐप Sanreeti English Academy पर मिल जाएगी। इसको डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिएगा। इस ऐप को, इस ऐप में आपको सिर्फ पेड नहीं फ्री क्लासेस में मिल जाती हैं, तो आप क्लासेस को जो है वहां पर कर सकते हैं। ऐप या पेड से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सएप मैसेज के जरिए संपर्क कर सकते हैं। ई बुक्स हमारी इस वेबसाइट पर भी अवेलेबल हैं, तो आप यहाँ से भी ई बुक को ले सकते हैं। ई बुक का मतलब पीडीएफ वाली किताबें होती हैं, तो इनको डाउनलोड आप जरूर कर लिया करें। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप, टेलीग्राम का चैनल हमारा ज्वाइन कर लें ताकि आगे आने वाली क्लासेस की नोटिफिकेशंस आपको सीधे ग्रुप पर मिल जाया करें और आप क्लासेस को अटेंड कर पाया करें। इसके अलावा मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching. Stay tuned to Sanreeti English Academy.